रखकर जला दी है वेपार होगा दिवसाय होगा या फिर घर में रखा हुआ धन होगा पंदरा दिन के लिए वो छिण होगा वो जायदा पैसा टिकने वाला नहीं पंदरा दिन तक चा कुछ भी करें रखकर भक्तो हरर महादेव आज किस वीडियो में हम पंदित परदिर जी मिश्रा द्वारा जानेंगे कि दिया जलातेश हमें कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए जिससे हमारे घर से माता लक्षमी पहने का मतलब है कि धन दौलत जाने लगता है देखिए वैसे तो दिया अक्ष हमें पता ही नहीं चलता है कि आखिर हमेशी कौन सी गलती कर रहे हैं तो आज कि इस वीडियो में पंदित परदिर जी मिश्रा दिया जलाने से लेकर काफी महत्पून बात बता रहे हैं काफी शमान ने गलती के बाड़े में बता रहे हैं जो हमेशे बहुत लोग करते हैं ज जैसा कि मैंने बताए हमारे घर से लक्षमी चली जाती है जो भी हम काम करते हैं उससे हम घाटे में जाते हैं कहने का मतलब है कि किसी भी काम का लाभ हमें नहीं मिल पाता है तो इसलिए आज की इस कथा में पंडित प्रदिप जिमिस्रा दोरा बताएगे दिये से जूरे बताएगए बात को अब ध्यान से सुने इस वीडियो के मध्य में बीच में पंडित प्रदिप जिमिस्रा ने वह बात बताई है इसलिए आज की इस वीडियो को पूरा देखे त मंदिर में घंटी क्यों बजाए जाती है घंटाल क्यों बजाए जाता है ताली क्यों बजाए जाती है मंदिर के अंदर कारण क्या है संकर के मंदिर में घंटी क्यों बजाए जाती है संकर के मंदिर में उस घंटी को क्यों बजाए जाता है ताली का नाथ क्यों करा जाता है शिव मंदिर में किस ली करा जाता है तो लिंग पुराण करती है कि मंदिर के अंदर या घर के अंदर आप गरुन घंटी जब बजाते हो घंटी का नाथ जब करते हो तो शिव महा पुराण की कथा और लिंग पुरान की कथा विश्नु पुरान की कथा करती है मात्र घंटी का नाद कर देने से जितने भूमी पर तीर्थ हैं जितने साधक साधना कर रहे होते हैं जितने तप कर रहे होते हैं जितने पवित्र नारी इस्त्री पतिवता धर्म का पालन कर रही होती है जितने दान पुन इसमन हो रहे होते हैं उस समय पर जिस समय तुमने घंटी बजाई है उस पल वो सारे पुन घंटी का नाद करते से तुमारे खाते में आ जाते हैं मात्र घंटी का नाद कर दें शंकर जी के मंदर में जाकर ताली का नात किया जाता है ताली का नात शुम मंदर में क्यों बजाई जाती है उसका कारण उस मंदर में जितने बेठे होंगे जो भजन कर रहा तप कर रहा सांतन कर रहा अभिशेक कर रहा पूजन कर रहा तीन बार ताली बजाने से उनका साड़ पर गरुन घंटी नहीं देंगे, क्यों नहीं देता है, क्योंकि गरुन घंटी का जमनात करा जाता है, तो सब का अपने हमारे खाते माँ जाता है, कोई साधरन घंटी बजाना, उजन के समय पर, इसलिए घंटी भी हर कभी नहीं बजाए जाती, समय समय पर, और आप से भी नह मंदिर में भी जाओ ना तो घंटी का नाथ करो तो बड़े प्रेम से करो ऐसा नहीं कि लेट बजाए जाओ बजाए जाओ बजाए जाओ ऐसा ही नहीं कि लटकी है तो बजाए जाओ का मतलो तो घंटी को बजाने के लिए आएगी नहीं उसका एक समय उसका एक संबोधन उसका एक आनद कई मंदिरों में मंदिर का पट बंद हो जाता है दरवाजा बंद हो जाता है तो भी लोग घंटी बजा देते हैं दोश दोश भगवान अगर मंदिर में सो रहे हैं लिखा हुआ है मंदिर के खुलने का समय के इती वज़े से इती वज़े तक मंदिर बंद है तो घंटी नहीं बजना चाहिए जिस जगा पर ब्राह्मन विद्वान है साधक है संत है साधू है मंदिर अगर बंद होता है तो उसके साथ में घंटी के नीचे के भाग को रसी से उपर बांदिया जाता है जिससे बजे ना क्यों कहते हैं अगर भगवान अगर विश्राम कर रहे हैं सो रहे हैं निंद्रावश है या पट बंद है उस समय पट बंद का समय है और घंटी का अगर नाद हो जाए तो कहते हैं ग्यारा ब्राह्मन के भूके रहने का दोश लग जाता है जीव को मात्र घंटी बजा देने प अगर भगमान विश्राम करें भगमान विश्राम होस्ता में है पढ़ बंदे दर्वाय बंदे और लिखा हुआ है समय मंदर खुलने का समय 11 वजे से इतनी वज़े तर कि अधमिए तुमने तो देख लिया कि पढ़ा तुम्ने तो आगये तुमने तो मनमें सब्सक्राइब को बेल पत्र चड़ी हुई बापिश चड़ सकती है पर किसी वी देवता पर कोई फूल पुष्प आपने चड़ाया है कोई पुष्प आपने चड़ाया है ठंड का समय है या बारिश का समय है पुष्प जो चड़ाया हो सकता है कि मुर्जाया नहीं हो होता है ना ऐसा कभी कभी के पुष्प मुर्जाया नहीं हो या उसमें ताजगी हो सुन्दर दिख लग रहा हो बहुत अच्छा हो और वो कुष्प चड़ा हुआ तुमने अगर एक बार उठा लिया उतर गिया उतरने के बाद फूल कित्ता भी सुन्दर हो फूल कित्ता भी ताजा दिखें पर वो देवता को समर्भित नहीं हो सकता भले उसमें सुन्दरता है ठंड के दिनों में कई फूल ऐसे भी रहते हैं भगवान के सामने आपने एक बार चड़ा दिया चड़ाने के बाद वो लखे रहते हैं तो इसा लगता कि भी कुछ पाजे से दिख रहा है तो कई माताओं की आदात रहती है उन्हीं फूल से वापी के सामने डाल देती है पर वो गलत है वो गलत है जिस दिये में बाती लगी हुई है बाती पूरी जल चुकी है उसकी राख या उसका काला थोड़ा सा भाग दिये के अंदर रखा है और आपने दूसरी बाती रखकर उसको जला दिया तो वो जलाया गया जो भाग है लच्छ पर फ्रिक्टिकल करके देखने, दिये के अंदर अगर कोई बाती जल गई, जलने के लिए ठंडी हो गई, ठंडी होकर उसमें राख पड़ी हुई है, या उसके अंदर कोई काला सा आप गोल बत्ती लगाते हैं, जला हुआ उसके अंदर रहे जाता है, कही लोगों क्या आदत रहती है, कि अभी शाम का टाइम तो है उसको कोई अटा है, उसी में आपन दूसरी बत्ती रग दो, जला दो, उसी में रखकर दूसरी बत्ती जला दी, भाग उसी में पड़ा हुआ है, और आपने दूसरी बत्ति अगर रखकर जला दी है वेपार होगा दिवसाय होगा या फिर घर में रखा हुआ धन होगा पंदरा दिन के लिए वो छिंड होगा वो जाएगा पैसा ठीकने वाला नहीं पंदरा दिन तक चा कुछ भी करें ठीक नहीं चल सकता वेपार तुम कितन कुछ होता है जब पंदरा दिन गराक आते हैं तो पंदरा दिन क्यों नहीं आते हैं आट दिन गराक आते हैं तो आट दिन क्यों नहीं आते हैं उसके पीछे तुमारा कोई कारण होगा फिर अपनी गल्ती को ढूंड़ो कि हमारी गल्ती क्या हो ले तो उसमें आपको वर्ण प्रण किया था कि भगवान की बेलपत्री भगवान का परशाद अगर पलंग पर रखा है तो दोश्पॉर्ण है वो दोश्पॉर्ण अब बाबा ने पूछ लिया इंदर मैंने माला आपको दी थी माला काएं इंदर करते मेंने तो एरावत को दे दी ती एरावत से पूछा वो काएं मैंने तो अपनी मस्ती में फेक दी पाऊं के नीची आ रही है मैं तुझे श्राब देता हूँ इंद्र तो तेरी सक्ता के विमुक होगा जितना तुझे तेरी सक्ता से प्रेम है इंद्र तुझे अपना सिंघासन प्रिय है मैं तुझे श्राब देता हूँ कि तेरा वो सिंघासन तेरा छूट जाएगा माला का अंतर देखिए जिस माला को आप लेकर बड़े खुश होते हो वो माला अगर सही जगा नहीं जाती जिस भगवान की बेलपत्री को लेकर आप खुश होते हो वो बेलपत्री सही जगा नहीं जाती जिस परशाद को लेकर आप खुश होते हो वो परसाद अगर सही जगा नहीं जाता तो उसका उसका हल क्या भोगना पड़ता है वो देखिएगा एक कथा आपको सुनाते हैं वो कथा नहीं है हमरे जीवन का प्रतक्षो धारन प्रतक्षो धारन भवानी मंडी में भवर लाल जी शर्मा रहते हैं सायद वो कथा सुन रहे होंगे वो कथा सुन रहे होंगे यह मुझे विश्वास है उनका नियम था हर महीने वो गोवर्धन नाजी की परिक्रमा करने जाते थी और हमारा भी नियम था हम गोवः धना जी की परिक्रमा अर महींदे करने जाते हैं, कई बार इसलों यूग बन जाता था, हमारी कोई पहचान नहीं है, हमारी कोई जान नहीं है, ये भावः लाउन का नाम हमको तो भाद़म मालूं पड़ा, कि ये भावानी मंडी के रेने वाले वो भी पूछा उन से वो भी रो रहे थे तब पूछा गया ये ये हकीकत की कता ये कोई कता किसी बुस्तक से नहीं है ये प्रमानिकता और उनका नियम था गोरधनाजी की परिक्रमा करते लगाते भगवान को शाम के समय पर वो बाबा को राजभोग धाराते गिराता था खूब भगवान की सक्ता थी खूब वेभव था खूब पैसा था जित्ती वाराते वो आदा पीपा का एक पीपा का आदी बोरी का एक बोरी का महां बोरी से राजभोग होता गे राची में तो वो भोग लगा देते थोर मोहन थाल लड़ू सब करते हैं तब धीरे धीरे बहुत उनका वेभव बहुत पाइसा था वरलाल जी किया काम भी अच्छा था उनका साथ पत्थर मत्थर का कुई काम था तो अच्छा चे महीना काम त keeping माधि हमति ना जी आते रहे परिकमा यहां अमने भी घणि करी कर तो छो सब हुआत घिरे धीरे बै पारुन का थोड़ा कम हुआ नका पत्थर का काम था देरे पुरहका पहीं बंद हो गया दूसरी जग हो भी बंद हो गया थीसरी जगऑ के बंद हो एग ज siरway बंद मुकुट शिला ते उस मुकुट शिला पर हम बेठे हुए थे और ये भहिया निकल कर जा रहे थे और आज ये दोनों पती पत्नी की आख में आशु बरे हुए थे परिक्रमा करते हैं अब मुक से निकल गया भहिया आप कोण हो, क्यों रो रहे हैं और वो भी गिरादा की शरण में रो रहे जब व्यक्ति भगवान की शरण में रहता है भोलेनाद की शरण में रहता है ठाकुर की शरण में रहता है मेरे कृष्ण की शरण में रहता है मेरे गोरधननाद जी की शरण में रहता है मेरे राम की शरण में रहता है तो उसकी आख म तोहां सुवाना ही नहीं चाहिए फिर आप क्यों रो रहे अरे महाराज धोती तो पह नहीं थे हम तो कहा अरे महाराज बहुत तेले की बात है लगवग लगवग हो गया हूंगे आठ-दस साल आज याद आईए तो बता दे अरे महाराज बड़े दुखी हैं क्या हो गया हर मह आदिने आते हैं बाबा बहुत सुनता था खूब बेभव था परन्तु अब कुछ बचा नहीं अब तो भगवान को भोग भी नहीं लगा पा रहा है वह इस थी थी तो है थोड़ा बहुत बन जाती थी हमने का कुछ नहीं कि राज बाबा से बिंती करो इसी दशा क्यों लाकर छोड़ दिए दुख दिया है आपने तो सुक भी तो आप दोगे आप बिंती करो बाबा से कि इसा समय क्यों लाए हो यह समय आखिर किसली आया महाराज बिंती तो हर बार आते हैं हर बार करके जाते हैं पहले परिवार समयत आते थे तो दोनों